Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो हम बात करेंगे अपने ब्लैक बुक के पार्ट नंबर टेन के बारे में, जो किसके बारे में बात कर रहा है, जो कि ओ डब्ल्यू एस यानी कि वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस के बारे में बात करते हैं हम। ठीक है, तो हम कहाँ तक कर चुके हैं, हम जो है अपने 450 तक कर चुके हैं, 451 टू 500, यानी कि हम एक तिहाई जो है अपने कंप्लीट कर चुके होंगे इस पार्ट के बाद। 1600 समथिंग यहाँ पे हमारे टोटल हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, क्योंकि देरी करने का मतलब क्या है, देरी करने का मतलब यही है कि आप लंबा वीडियो खींच देंगे, लंबा वीडियो खींचने का कोई मतलब नहीं बनता है। तो देखिए, to to throw an event into confusion और डिसऑर्डर, उसको डिसरप्ट करना कहते हैं। डिसरप्ट करना मतलब चीज़ों को कंफ्यूजन में डाल देना या डिसऑर्डर कर देना, एक सेम सिनोनियम कह सकते हैं आप एक तरीके से, बट ये वाला वर्ब है, ये सब जो है दोनों के दोनों कंफ्यूजन और डिसऑर्डर किया है एक तरीके से, नाउन आप इनको कहेंगे। तो डिसरप्ट, डिसरप्टेड, डिसरप्टेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। A range of difficult things, उसको डाइवर्सिटी बोलते हैं, नाउन वर्ड होते हैं। ये नाउन वर्ड है, एस आई टी वाई या फिर टी वाई एंडिंग वर्ड है या I T Y ending word है, तो वो हमारे नाउन्स होते हैं और इसका मतलब विविधता होता है, विविधता। हम्म। उसके बाद है one thing that can be divided, उसको डिविजिबल बोलेंगे, एडजेक्टिव वर्ड होगा, भाज्य जो चीज़ है। Country treated as permanent home by an individual, उसको डोमिसाइल बोलेंगे, उसका मूल निवास जहाँ पे है, परमानेंट जो रेजिडेंस एक तरीके से उसका है, उसको डोमिसाइल बोलते हैं। An area of land that is controlled by a ruler, उसको डोमिनियन बोलते हैं। डोमिनियन जहां तक भी उसका राज्य चलता है, जहां तक उसका शासन चलता है, वो उसका डोमिनियन में आता है। नॉट एक्टिव और ग्रोइंग, उसको डोरमेंट बोलते हैं। ये एक एडजेक्टिव है, ये क्वालिटी होती है किसी की, वो क्या क्वालिटी होती है उसकी, एक तरीके से वो निष्क्रिय रहता है, वो पूरा मतलब ध्यान ही नहीं देता चीज़ों की तरफ कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, है ना। जैसे राजा नहीं होता है, उसको निष्क्रिय राजा बोलते हैं एक तरीके से, है ना। उसके लिए एक वर्ड तो होता है हिंदी में, आ, योग्य न होना, अयोग्य राजा, एक और होता है वर्ड, तो एक और है, कोई नहीं, जब ध्यान में आएगा तब भी बता देंगे, आगे भी आती रहती हैं ऐसी चीज़ें। तो डोरमेंट एक ऐसा पर्सन होता है जो निष्क्रिय या फिर अयोग्य एक तरीके से होता है, जो एक्टिव नहीं है एक तरीके से। A large bedroom for a number of people in a school और इंस्टीट्यूशन, उसको डोरमेट्री बोलते हैं। देखो इसका डोरमेंट से कोई रिलेशन नहीं है, ये अलग वर्ड है। डोरमेट्री नाउन वर्ड है और रिपीटेड है, काफ़ी रिपीटेड वर्ड है, और इसका मीन, ये एक ऐसा वर्ड है जिसका मीनिंग ध्यान में नहीं आएगा कि ये भी हो सकता है। अब आप ये कहेंगे शयनागार, मतलब शयन कक्ष, आप एक, इसको एक तरीके से कह सकते हैं। एक बड़ा बेडरूम जो है रूम, एक बड़ा रूम जिसमें बेड रखा होगा या जिसमें सोने की जगह है और बहुत सारे लोग एक साथ जो है वहाँ पे सो सकते हैं, यानी कि आप इसको रिलेट कर सकते हो हॉस्टल से, ठीक है, स्पोर्ट्स हॉस्टल से, है ना, जहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ रह सकते हैं या स्टूडेंट्स रह सकते हैं। जब इसने इस वर्ड का यूज़ कर दिया ना, आ, क्या नाम लेते हैं, स्कूल या इंस्टीट्यूशन, तो आप हॉस्टल से आप इसको रिलेट, रिलेट कर सकते हो डोरमिट्री को। ओके, नेक्स्ट है सिचुएटेड ऑन बैंक, उसको डोर्जल बोलते हैं, ठीक है, एडजेक्टिव वर्ड है और सतही है डोर्जल। ओके, डोर्जल मतलब सतही है, सतह से संबंधित आप जो है उसको एक तरीके से कहेंगे डोर्जल को। ओके, नेक्स्ट जो हमारा वर्ड है वो आ, कुछ इस तरीके का है, a heavy fall of rain that often starts suddenly, उसको डाउनपोर बोलते हैं। डाउनपोर नाउन वर्ड होगा और एकदम से बहुत ज्यादा जो तेज बारिश होती है ना, ये सही लिखा हुआ है यहाँ पे वर्ड मीनिंग, मूसलाधार बारिश, मतलब बहुत ज्यादा तेज जो बारिश होती है ना उसको कहते हैं हम डाउनपोर, है ना। A game in which no one wins, उसको ड्रॉ कहेंगे, वो ड्रॉ हो चुका है गेम। ड्रोन, ड्रोन, ड्रोड और ड्रो, ड्रोन, ड्रू, ड्रोन, कुछ इस तरीके का सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। अगर मैं गलत हूं तो सही कर दीजिएगा। The nest of a squirrel typically in the same, in the form of a mass और twigs in a tree, उसको डिरे बोलते हैं, मतलब डी आर ई वाई, डिरे या ड्रे, है ना, इस तरीके से आप इसको प्रोनाउंस कर सकते हो। ये जगह होती है, ये घर होता है किसका, या घोंसला कह सकते हैं आप, किसका, गिलहरी का, स्क्वेरल का। Okay, light rain falling in small drops, उसको ड्रिजलिंग बोलेंगे। और डाउनपोर जब बारिश मूसलाधार हो रही हो, ड्रिजलिंग या ड्रिजल मतलब बूंदाबांदी हो रही हो, बहुत कम बारिश हो रही हो। मनिया फॉर ट्रेवल, उसको ड्रोमोमनिया बोलते हैं। ड्रोमोमनिया धुन एक प्रकार की, एक तरीके से शौक एक तरीके से, है ना। और ड्रोमोमनिया यात्रा करने का जो जिसको धुन होती है, शौक होता है। Dry weather with no rainfall, उसको ड्रोट कहेंगे। बारिश ही नहीं आई, ड्रोट हो गया, सूखा पड़ गया, काल पड़ गया, है ना, आका, अकाल पड़ गया, अकाल। ओके, उसके बाद है हर्ड और flock of animals being driven in a body, उसको ड्रोव कहते हैं। जो <coughs> हर्ड, हर्ड, फ्लोक और ये अपना ड्रोव, ठीक है, ये एक ही बात होती है, ठीक है। फ्लोक और हर्ड के बारे में ज़्यादा सुना होगा। ड्रोव मतलब चलाया जाता है जिसको, ठीक है, एक तरीके से जिसको चलाया जाता है वो हमारा क्या होता है, ड्रोव होता है, जिनको ड्राइव किया जाता है। ओके, A metal that can be made into a thin wire, उसको डक्टाइल बोलते हैं। ये एक क्वालिटी होती है किसी भी मेटल या किसी भी चीज़ की। डक्टाइल मतलब तन्य, पतला हो जाता है, जो एक तरीके से वायर के जैसा बन जाता है, पतला हो जाता है, जिसको पीटा जा सकता है एक तरीके से, ये कह सकते हैं आप। पीट पीट के उसको पतला किया जा सकता है, आकार बदला जा सकता है उसका। ओके, किसी भी तरीके से उसको गर्म करके, उसको ठंडा करके, जो भी मतलब एक वाजिब तरीका हो। डक्टाइल एक एडजेक्टिव वर्ड होता है, तन्यता इसका मतलब आप कह सकते हैं। तन्यता आप तब कहेंगे जब आप इसको नाउन के रूप में यूज करेंगे, लेकिन तन्य वो गुण होता है, वो क्वालिटी होती है। A contest between two people to settle a point of honour, जब आप किसी भी ऑनर को मतलब प्रेस्टीज के ऊपर, आपके प्रतिष्ठा के ऊपर बात आ जाती है और उस कॉन्टेस्ट को आप एक तरीके से सेटल डाउन करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप ड्यूअल करते हैं, द्वंद्व युद्ध लड़ते हैं, नहीं तू गलत है, वो कहता है नहीं तू गलत है, तो उसको सेटल कैसे करेंगे? आप ही दोनों बैठ के उसको सेटल करेंगे। ड्यूअल, वैसे ड्यूअल का मतलब क्या होता है? दो। ड्यूअल सिम फोन देखा होगा आपने, फोन के ऊपर, सेल फोन के ऊपर लिखा। उसके बाद है वन हु कांट स्पीक, उसको डम बोलते हैं। Something that is strong and last a long time without breaking और बिकमिंग वीकर, उसको ड्यूरेबल बोलेंगे। A B L E ending word है तो इसका मतलब क्या है? एडजेक्टिव वर्ड है। और ड्यूरेबल मतलब लंबे समय तक जो चीज़ एक तरीके से बनी रहती है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग और लास्ट हो लंबे समय के लिए, बिना टूटे फूटे या बिना कमजोर हुए, ओके, उसको ड्यूरेबल बोलेंगे। ए पर्सन, एनिमल और plant much below the usual height, उसको ड्वार्फ बोलेंगे, बोना, जो एक अनयूजुअल हाइट हो जिसकी, ठीक है। अनयूजुअल में दोनों हो सकते हैं, लंबा भी हो सकता है, बोना भी हो सकता है, लेकिन ड्वार्फ का मतलब बोना होता है। आ, आ, किसको बोलते हैं, क्या नाम लेते हैं उसका, अरे भाई मैं क्या कह रहा था, अब built to prevent the sea और a river from flooding an area. Dyke को देख के मैं कुछ कहना चाहता था, और डाइक का मतलब क्या होता है? डाइक का मतलब बांध होता है। अब बांध एक चीज़ को और कहते हैं, डैम को भी बांध कहते हैं, लेकिन डाइक डैम तो पक्का ही बांध होता है, लेकिन डाइक का मतलब आप नाला कह सकते हैं, ठीक है, डाइक का मतलब आप नहर भी कह सकते हैं, और बांध तो इसका कह ही सकते हैं, यानी कि नाउन वर्ड है डाइक। सक्सेशन ऑफ रूलर्स, मतलब एक के बाद एक रूलर आता है जब, बिलोंगिंग टू वन फैमिली, एक ही फैमिली से, तो उसको डेंसिटी बोलेंगे, ठीक है। गुप्ता डेंसिटी, मौर्य डेंसिटी, है ना, मुगल डेंसिटी, तो इस तरीके से वो डेंसिटी है, वंश का राजा बनता है उसी का। A disorder that involve difficulty in reading, interrupt, interpret, interpret words, dyslexia, ध्यान रखना इसको, ये साइकोलॉजिकल वर्ड है, ठीक है, और साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है एक तरीके का, जिसमें हमें क्या होता है, अक्षर, अक्षर को पढ़ने में दिक्कत होती है, ठीक है, अक्षरों को पढ़ने में दिक्कत आती है, लेटर्स को पढ़ने में दिक्कत आती है। जैसे बच्चे देखे होंगे आपने, छोटे बच्चे जैसे बी लिखवाओगे आप, क्या पता डी लिख दें, डी लिखवाओगे आप, क्या पता बी लिख दें। बी और डी कुछ इस तरीके से बनवाते हैं ना, बट ये होना चाहिए बी और ये होना चाहिए डी। डी तो लगभग सेम ही है, मैंने थोड़ा सा कर्सिव में लिख दिया इनको, बट बहुत सारे टीचर्स ऐसे बी को लिखते हैं। ओके, तो ये चीज़ जो है डिसलेक्सिया में एक तरीके से आती है। ओके, नेक्स्ट है one who listens secretly to private to private conversation, eavesdropper कहते हैं। जो छिपकर बातें सुनता है एक तरीके से, उसको इवास ड्रोपर कहते हैं। ज़्यादा मतलब फोकस नहीं कर सकते हम इस वर्ड पे। नेक्स्ट है a man with abnormal habits, उसको एसेंट्रिक टाइप की क्वालिटी कहेंगे। एडजेक्टिव वर्ड होगा एसेंट्रिक। इसके लिए मुझे एक वर्ड याद आ रहा था, आ, नहीं आ रहा, अब भी नहीं आ रहा, अब भी निकल गया दिमाग में से। बहुत अच्छा वर्ड याद आ रहा था, इसका सिनोनियम मतलब सेम ही था, एडजेक्टिव ही था। एसेंट्रिक आप एक सनकी यानी कि विचित्र एक अलग से पर्सन को कहेंगे, जो क्या पता मतलब एबनॉर्मल सी हैबिट्स और एक्टिविटीज होती हैं उस पर्सन की, उसको एसेंट्रिक पर्सन आप कहेंगे। आज का वीडियो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है और मुझे लगता है कि सबसे कम टाइम में ये वीडियो होने वाला है। Repetition of of a sound caused by reflection of sound waves. Sound waves का रिफ्लेक्शन के कारण जो साउंड का रिपीटेशन होता है उसको इको कहते हैं। मैंने बोल दिया, आपका नाम बोल दिया, मैंने अपना ही नाम बोल दिया राजबीर, वो बार बार ऐसे बोलता रहे राजबीर बीर बीर बीर, ऐसे ऐसे, वो इको होता है। ठीक है। One who studies and cares about environment, उसको इकोलॉजिस्ट बोलते हैं। और जिस प्रोसेस के तहत वो क्या करता है, केयर करता है या स्टडी करता है, उसको इकोलॉजी बोलते हैं। The study of the interaction of people with their environment है ना, उसको इकोलॉजी बोलेंगे। दोनों नाउन वर्ड होते हैं। Okay, careful in the spending of money, time etcetera, उसको इकोनॉमिकल बोलते हैं। A thing fit to be eaten, उसको एडिबल बोलते हैं। एडिबल काफ़ी मोस्ट रिपीटेड वर्ड्स में से एक है, बट आजकल बहुत कम पूछा जाता है, सबको पता चल गया, घिसा पिटा वर्ड एक तरीके से हो गया है ये ये सच्चाई है, ऑनेस्टली बोल रहा हूँ मैं आपको। इंस्ट्रक्ट और इम्प्रूव समवन मॉरली और इंटेलेक्चुअली, उसको एडिफाई कहेंगे। एडिफाइड, एडिफाइड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होगा। वाई को काट के आई ई डी क्यों लगाया, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, क्योंकि मैं बहुत बार बता चुका हूँ। और skilliq को अगर आप दो, दो से तीन साल से फॉलो कर रहे हैं तो आपको ज़रूर से पता होगा, या आप कहीं और से भी पढ़ रहे हैं थोड़ा सा भी तो आपको ज़रूर से पता होगा वाई को काट के आई ई डी क्यों लगाया। To prepare written material for publication by correcting और मॉडिफाइंग इट, उसको एडिट करना कहते हैं। एडिटेड, एडिटेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होगा। रब और वाइप आउट करना, इफेस करना, इफेस्ड, इफेस्ड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होगा। सभी का एक ही मीनिंग होगा। रब का मतलब रगड़ना होता है, वाइप आउट का मतलब उसको साफ करना या मिटाना होगा, और इफेस का मतलब भी साफ करना या मिटाना। Okay, A change which is the result of an act और सम कॉज, उसको इफेक्ट कहेंगे। एक होता है affect. What is the difference between these two words, effect and affect? ये मैंने एक बता दिया, दूसरा आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताओगे, ओके? क्योंकि कमेंट बॉक्स में कमेंट ही नहीं होते यार, क्या करें बताओ। आपसे पूछता हूँ मैं बहुत सारी चीज़ें, आप बताते ही नहीं हो। आप गूगल करके बता दो, बुक से देख के बता दो, किसी तरीके से तो बताओ, या फिर वीडियो ही नहीं देखते आप लोग। सौ व्यूज़ भी नहीं होते यार प्रत्येक वीडियो, बताओ कैसे क्या करें यार। Two hundred, two fifty plus videos हो चुके हैं अब भी Skill IQ के ऊपर, और Skill IQ को चार प्लस साल हो चुके हैं। अगर पहले वाले को भी लगा ले तो, तो यार गलत बात है यार। कोई बात नहीं भाई, हम अपना कर्म करते रहते हैं जब तक हमसे होगा, जब नहीं होगा तो भाई क्या करें फिर, ऑब्वियस सी बात है, छोड़ना पड़ेगा यूट्यूब को एक दिन। A man behaving, uh, more like a woman as a man, effeminate, एक ऐसा पर्सन, एक ऐसी क्वालिटी, एडजेक्टिव वर्ड के रूप में इफेमिनेट को यूज करते हैं। आज भी पुराना नहीं है, पहले भी पुराना नहीं था ये वर्ड, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि एक ऐसा मैन जो वुमेन के तरीके से बिहेव करता है वो इफेमिनेट कहलाती है, वो क्वालिटी जो उसके अंदर दिखती है वुमेन की। फेवरिंग सोशल इक्वलिटी, उसको इगैलिटेरियन बोलेंगे। इगैलिटेरियन, इगैलिटेरियन एडजेक्टिव वर्ड है, समान अधिकारवादी जो है बात होती है, जो फेवर करता है सोशल इक्वालिटी को। One who is preoccupied with his own interest, उसको इगोइस्ट बोलते हैं। इगोइस्ट होता है सिर्फ अपने बारे में सोचने वाला, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचने वाला, ठीक है, इगोइस्ट होता है। और एक इगोटिस्ट होता है, दोनों वर्ड्स को आप थोड़ा सा ध्यान दें स्पेलिंग की तरफ, टी आई एस टी है और एक इसमें I O O I S T है। इगोइस्ट सिर्फ अपने ऊपर ध्यान देने वाला, इगोटिस्ट जिसको अहंकार है कि मैं ही हूँ सब कुछ हूँ। A person who talks too much of himself, जो अपनी ही, अ, जो है बड़ाई करता रहता है, या a person who speaks always in praise of himself, या जो सिर्फ अपनी ही बड़ाई करता रहता है, या फिर a person who is excessively conceited and self observed. Conceited सिर्फ अपने बारे में ही सोचता है, सिर्फ अपना ही भला चाहता है, सिर्फ और सिर्फ, ठीक है, वो इगोटिस्ट होता है। देखो डब्ल्यू ओ सी की कैटेगरी में आप इसको डाल सकते हो, वर्ड्स ऑफन कंफ्यूज्ड। इगोइस्ट, मुझे टाइम लगाना पड़ेगा इसके ऊपर, सिर्फ खुद के बारे में सोचने वाला। इगोटिस्ट, इगोटिस्ट सिर्फ अहंकारवादी, वो भी अपने बारे में ही सोचता है, बट मीनिंग डिफरेंस है जब यूज की बात करते हैं तो। All the people in a country और area who are entitled to vote and election, उसको इलेक्टोरेट कहते हैं। बस इससे ज़्यादा तो कुछ कहा नहीं जा सकता। वोट डालने के लिए वोटर्स भी आप उनको बोल सकते हो, बट थोड़ा सा और हाई लेवल लैंग्वेज में लेके चला जाता है, है ना, इलेक्टोरेट कहेंगे उसको। A poem that expresses Lament for the dead, lament मतलब उसके बारे में थोड़ा सा बोलती है। एलिगी, एलिगी, अब दो चार दिन पहले ही एक वर्ड आया था, उसको बोलते हैं डर्ज, ये याद है ना, डर्ज है ना। ये भी एक ऐसा सॉन्ग होता है जो एक फनरल या फिर डेड पर्सन, अ, के, अ, जो है पास होते हैं या उस समय पे जो है गाया जाता है या उसके बारे में बताया जाता है। एल्गी भी सेम वही चीज़ होती है एक तरीके से शोक गीत। ए स्मॉल मिस्चीवियस फेयरी, वो एल्फ जो है एक तरीके से होती है, शरारती, अ, शरारत भरी जो है घटना या कृति है, आप एक तरीके से इसको कह सकते हो। The art of effective speaking या फिर पब्लिक ओरेटरी स्किल्स, उसको एलोक्यूशन कहेंगे, मतलब बोलने का ज्ञान, एक तरीके से बोलने की कला, किस तरी-, तरीके से बोल के आप लोगों को अपनी तरफ, अ, जो है एक तरीके से आकर्षित कर सकते हो। नेक्स्ट है to run away secretly with a romantic partner, उसको एलोप बोलेंगे, एलोप्ड, एलोप्ड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होगा। रन अवे दौड़ जाना, भाग जाना, सीक्रेटली गुप्त रूप से रोमांटिक पार्टनर के साथ, वो मेल हो सकता है वो फीमेल हो सकती है, दोनों में से मे भी कोई भी हो सकता है, इलोप कर जाते हैं, भाग जाते हैं। फ्लुएंट और, अ, पर्स-, अ, परसुएसिव इन स्पीकिंग और राइटिंग, उसको एलोक्वेंट बोलते हैं। एक वर्ड आया था पीछे, ये एलोक्वेंट होता है एडजेक्टिव, ओके, इसका मतलब होगा सुवक्ता, अच्छा बोलने वाला। उसके बाद एलोक्यूशन होता है बोलने में अच्छा, और एलोक्वेंट होता है लिखने में भी अच्छा, बोलने के साथ साथ लिखने में भी अच्छा। दोनों वर्ड्स को एक दूसरे से रिलेट कर लेना है बड़े अच्छे तरीके से। आ, उसके बाद है मेक परफेक्टली क्लियर, उसको यूलिस, इलू, इलूसिया, इलूसीडेट, इलूसीडेट, इलूसीडेटेड, इलूसीडेटेड मतलब क्लियर करना किसी भी चीज़ को, क्लियरली किसी भी चीज़ को प्रेजेंट करना, इलूसीडेट आप उसको कह सकते हैं। A paradise with perfect blisses, उसको इलिसम कह सकते हैं आप, एक तरीके से वो स्वर्ग है एक तरीके से, पैराडाइज से भी आप इसको रिलेट कर सकते हो। टू फ्री फ्रॉम रेस्ट्रेंट, उसको इमेंसिपेट कहेंगे, इमेंसिपेटेड, इमेंसिपेटेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होगा। इमेंसिपेट करने का मतलब आप किसी बंधन में थे, आप हो सकता है इमोशनली किसी बंधन में थे या फिर आप कानूनन किसी बंधन में थे, उस बंधन से आप क्या हो जाते हो, फ्री हो जाते हो, आज़ाद हो जाते हो। इसका मतलब आप इमेंसिपेट कर गए हो उस रेस्ट्रेन से। The act of sitting, setting, sorry, setting free from, uh, bondage of any kind, उसको इमेंसिपेशन कहेंगे। वो प्रोसेस जिसके तहत आप इमेंसिपेट करते हो, इमेंसिपेशन कहलाती है।
उसके बाद है second last, fix an object firmly and deeply in a surrounding mass, उसको एम्ब्ड बोलते हो, एम्ब्ड, एम्बडेड, एम्बडेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होगा। अ, मतलब एक, अ, फिक्स करते हो किसी भी ऑब्जेक्ट को डीपली या फर्मली किसी भी तरीके से अपने आसपास, उसको एम्ब्ड कहोगे आप, अंतःस्थापित एक तरीके से कहोगे आप इसको। ओके, लास्ट है आज का, a small piece of, uh, burning और ग्लोइंग कोल या फिर, uh, wood in a dying fire, ember. Ember का मतलब होता है अंगार, जो एक तरीके से वो लाल नहीं देखा आपने, जब आग जल रही हो और लाल हो वो अंगार होता है। मैं क्या डेफिनेशन दे रहा हूँ, मतलब आपको अंगार का पता होगा ना, जब वो लाल होती है ना लकड़ी जिस समय पे जल रही होती है या जल चुकी होती है और कुछ समय के लिए वो भभक रही होती है, आग उसके अंदर बहुत ज़्यादा होती है, जलने के बाद जब वो लाल होती है बिल्कुल, ठीक है, तो उस चीज़ को आप क्या कहोगे, उस चीज़ को आप एम्बर कहोगे, अंगार कहोगे। किसी भी बर्निंग, अ, जो है जलने के बाद बर्निंग पीस को, ठीक है, आप क्या कहोगे, एम्बर कहोगे। तो आज के लिए इतना ही। यहाँ तक हम 500 अपने कंप्लीट कर चुके हैं, तो उसके बाद जो है हम आगे चलेंगे, 501 से 550 तक चलेंगे। उसके बाद 1600 समथिंग कुछ हैं ये OWS, उसके बाद आपके टेस्ट हैं, ठीक है, 30 टेस्ट है मे बी, उनको जो है डेली दो इकट्ठे या फिर एक एक को अपलोड करते जाएँगे, जिस तरीके का भी पॉसिबल होगा उसी तरीके की चीज़ें करते जाएँगे। ये कारवां ऐसे ही चलता जाएगा। आप कितना सपोर्ट कर सकते हैं, उम, दिख रहा है प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो thanks for watching again, thank you, thank you so much.